ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।
उत्तराखंड कांग्रेस उत्तराखंड की भाजपा सरकार को लगातार रोजगार और तमाम अन्य मुद्दों पर घेर रही है। हालाँकि उत्तराखंड सरकार का कहना है कि कांग्रेस सिर्फ और सिर्फ विपक्षी भूमिका निभा रही है। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं उत्तराखंड से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा जी। सर, कल आप लोगों ने रोजगार और तमाम अन्य मुद्दों को लेकर विधानसभा का घेराव किया। सरकार करेगी सिर्फ राजनीति कर रहे हैं, जनता ने कांग्रेस को नकार दिया है।
देखिए, ये तो इस देश के लोकतंत्र में ये हमारा परम धर्म है। जब सरकार अपने मोर्चे पर जो वादे के साथ उसने चुन के आई थी, अगर असफल हो जाए तो ये प्रतिपक्ष का काम है कि जनता की आवाज़ को आवाज़ दे, और वही हम कर रहे हैं। कल यूथ कांग्रेस के द्वारा हज़ारों नौजवानों ने जो राज्य के अंदर बेरोज़गारी का जो सवाल है, अहम सवाल है, सरकार बता दे कि इसी कोविड के दौर में कुछ छः लाख उत्तराखंड के लोग जो दूसरे राज्यों में नौकरियों से बेरोज़गार हो गए थे, छूट गई थी, वो राज्य में आए, उनके लिए उसने क्या क्या काम किया। पिछले चार साल होने जा रहे हैं, इन चार सालों में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग, उत्तराखंड अधीनस्थ चयन आयोग में कितने लोगों के इसने रोज़गार के लिए काम काम दिया है। निजी क्षेत्र में इन चार सालों में कितनी नौकरियाँ सृजन हुई। कोविड के कारण हज़ारों लाखों लोग जो बेरोज़गार हो गए, छोटे व्यवसाय तबाह हो गए, सिडकुल के अंदर कोई नया एस्टेब्लिशमेंट नहीं आया, सिडकुल के अंदर जो फैक्ट्रियों में लोग बेरोज़गारी की हो गए, उतने में उनके लिए सरकार ने क्या किया। तो हम तो कल जो जो नौजवानों का सैलाब वहाँ पर देखने को मिला, तो इस ओर इशारा कर रही है कि सरकार पूरी तरह से बेरोज़गारी रोज़गार के फ्रंट में असफल हुई है और सरकार ने वादा किया था हम रोज़गार देंगे। वो हमारा धर्म है, राजनीति में देश के संविधान ने अधिकार हमको तो वो हमने करा। राजनीति तो आप कर रहे हैं, आप बताइए कि आपने किस फ्रंट में कहाँ कहाँ लोगों को रोज़गार दिया। आके अस्पतालों में डॉक्टर नहीं है, स्कूलों में अध्यापक नहीं है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सड़कों में है, जो स्वास्थ्यकर्मी है वहाँ भी पद खाली पड़े हैं, शिक्षकों के पद खा, खाली पड़े हैं, सरकारी विभागों में हज़ारों पद जो रिक्त पद हैं, जो कोई नए पद नहीं है, वो पद खाली पड़े हैं। दो दो आयोग आपने कॉन्स्टिट्यूशनल आयोग बैठाए हैं, वो वो भर्ती प्रक्रिया को आगे नहीं बढ़ाए हैं। तो कांग्रेस उसी धर्म को तो निभा रही है जिस धर्म पर जनता ने प्रतिपक्ष के फ्रंट में कांग्रेस को बैठा है, तो अपने धर्म का हम पालन कर रहे हैं।
सर, अगर बात करें तो Aam Aadmi Party के उप मुख्यमंत्री हैं दिल्ली में मनीष सिसोदिया, इन्होंने चुनौती दी है कि उत्तराखंड सरकार आए, शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य किसी मुद्दे पर बातचीत करे। अब उत्तराखंड सरकार के मंत्री मदन कौशिक कह रहे हैं कि आए बातचीत कर ले, हमने जितने फ्रंट पे काम किया है सब हम गिनवा देंगे और उत्तराखंड की जनता जो है वो सब समझती है।
देखिए, उत्तराखंड की जनता बहुत अच्छी तरह से समझती है।
मोदी की बीजेपी हो या Aam Aadmi Party, दोनों ए बी सी ए और बी टीम RSS की है। आज खुद प्रशांत भूषण जैसे लोग Aam Aadmi Party को बनाने में जिन्होंने काम किया था कि हाँ हम समझें कि RSS के द्वारा खड़ा के आंदोलन के हिस्से थे। बता दीजिए, इसी प्रदेश के अंदर देश की राष्ट्रीय राजधानी में शिक्षा क्या शिक्षा देने का काम कर रहा है? कितनी हैरत भरी की बात है। कल मुझे दिल्ली के कुछ शिक्षक मिले थे कि दिल्ली के अंदर शिक्षकों की ड्यूटी चौराहों पर, एयरपोर्ट में, रेलवे स्टेशनों में कि आपने मास्क पहना है या नहीं पहना है। एक टीचर को टारगेट दे दिया गया है कि भाई आपको इतने चालान करने करने हैं। सेवेंटी परसेंट पद प्रधानाचार्यों के रित खाली पड़े हुए हैं। हजारों पद क्या कहते हैं शिक्षकों के खाली पड़े हैं। आपने दिल्ली में कौन से ऐसा नया काम किया शिक्षा के क्षेत्र में? कुछ बिल्डिंग में, चार पांच बिल्डिंगों में को आप नया बना करके प्रतिभा स्कूल जो दिल्ली के अंदर है, सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में सरकारी प्रतिभा स्कूल, वो कांग्रेस की कल्पना थी। चाहे नवोदय विद्यालय हो, उसके बाद राज्यों ने, हर राज्य में कांग्रेस की सरकारों ने अपने आदर्श मॉडल विद्यालय बनाया है। उस फंड में आपने कोई नया प्रयोग किया हो तो वो वो बता दें। तो मैं नहीं समझता हूँ कि Aam Aadmi Party और बीजेपी के अंदर जो ये जुगलबंदी है, दोनों की एक ही रणनीति है कि जो उत्तराखंड राज्य के अंदर नौजवान और लोगों में जो गुस्सा है, वो गुस्सा एक साथ कांग्रेस के पक्ष में न जाए, इसलिए Aam Aadmi Party बीजेपी के बी टाइम के तरह काम कर रही है। इसलिए मुझे कहीं चुनौती नहीं दिखती।
तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि Aam Aadmi Party कांग्रेस के जो वोट बैंक है उसको काट सकती है, उसको खत्म कर सकती है, इसीलिए आम आदमी पार्टी जाके वहां लड़ रही है, बीजेपी लड़वा रही है?
नहीं, हक को कोई नहीं। पिछले इन्हीं छः महीनों के अंदर बड़ी संख्या में उत्तराखंड के लोग इस राज्य के अंदर हैं। आम आदमी पता बता दे जो यहाँ पर बेरोजगार हुए हैं उन लोगों के साथ किस तरह का व्यवहार किया। ये Aam Aadmi Party है जिसने कहा था कि दिल्ली की स्वास्थ्य सेवाओं में गैर राज्य के लोगों के आने पर प्रतिबंध लगाया जाएगा क्योंकि वो दिल्ली की सुविधाओं को ले रहे हैं। वो तो जन दबाव में वो कदम पीछे हटाना पड़ा। आम आदमी बताए कि लाखों की संख्या में उत्तराखंडी यहाँ पर रह रहे हैं। किसी एक आम आदमी ने, एक पार्टी ने किसी एक उत्तराखंडी को इस लायक समझा है कि इस राज्य में उसको काउंसलर, एक विधायक का, का प्रत्याशी बना दी बना दिया जाए।
सर, उत्तराखंड के अंदर आप आम आदमी पार्टी का क्या स्कोप देखते हैं? क्या आपको लगता है कि वो लड़ाई लड़ पाएगी बाईस में?
Aam Aadmi Party ऐसा नहीं कि पहली बार, पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं आम आदमी पर। जैसे जब आम आदमी Aam Aadmi Party बनी थी उसी समय लोकसभा के चुनाव से लेकर बाद में विधानसभा के चुनाव में भी Aam Aadmi Party लड़ी है। Aam Aadmi Party सिर्फ इस समय वो काम करी जैसे प्रॉपर्टी डीलर करते थे। कांग्रेस या बीजेपी से जो असंतुष्ट जिनको कहीं टिकट नहीं मिला होगा, उनको खड़ा करके अपना क्या कहते हैं राजनीति का प्रयोग। कहीं क्या Aam Aadmi Party ने उत्तराखंड की जनता के लिए क्या उस राज्य के अंदर कोई राजनीतिक आंदोलन खड़ा किया? क्या उन सवालों में संघर्ष किया? क्या राजनीति इतने निचले स्तर पर चली गई है कि बिना कोई राजनीतिक आंदोलन खड़े किए हुए आप उस राज्य में सरकार बनाने का आ, का दावा करते हैं? मैं समझता हूँ उत्तराखंड की जनता बहुत जागरूक जनता है, आंदोलन से उस राज्य का सर्जन हुआ है, इसलिए इस तरह के दलों को जिनका कोई वहाँ के जनजीवन में किसी तरह का योगदान नहीं है, ना संघर्षों में है, ना लोगों के मुद्दों की कोई लड़ाई लड़ी है, उनके लिए कोई रास्ता बनाएगी।
सर, एक आखिरी सवाल है, 2021 में अब महाकुंभ होना है हरिद्वार के अंदर, अब कुछ ही दिन बचे हैं, सरकार कह रही तैयारियां पूरी हैं, आपको क्या लगता है कि महाकुंभ हरिद्वार में होना एक बहुत बड़ा धार्मिक आयोजन है ये?
देख, बड़ी अजीब सी बात है, उत्तर प्रदेश में तो अर्ध कुंभ था, पूर्ण कुंभ नहीं था। दो ही तरह की हमारी सांस्कृतिक विरासत में कल्पना है, या तो अर्ध कुंभ होता है और या पूर्ण कुंभ होता है। उत्तर प्रदेश में आपने अर्ध कुंभ को भी महाकुंभ बना करके केंद्र की सरकार और दिल लखनऊ की सरकार ने कहा कि इतना पैसा हम दे रहे हैं। यहाँ तो 21 में अर्ध कुंभ होने, इक्कीस में कुंभ होने जा रहा है। अभी तक सरकार किस फ्रंट में न तैयारियों का पता है, न केंद्र सरकार ने कोई उस कुंभ के लिए किसी जो राज्य की ज़रूरत है उस तरह से धन आवंटन धन आवंटन किया, जिस लिहाज से कांग्रेस की यूपीए सरकार में राज्य को कुंभ के समय पैसा आवंटन किया था। मैं समझता हूँ राज्य की तमाम घोषणाओं के बावजूद भी कुंभ के फ्रंट में हम पूरी तरह से तैयारी मैं उतनी देखता नहीं हूँ और राज्य सरकार भी अभी तक स्पष्ट नहीं है कि क्या उसने तैयारी कर ली है, किन किन तैयारियों के साथ है, केंद्र से उससे क्या सहयोग मिला। मुझे लगता है कि कुंभ के क्षेत्र में इस बार हम पिछड़ पिछड़ रहे हैं और सरकार पूरी तरह से कुंभ के प्रति बहुत गंभीर भी लगती नहीं आती।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो यह कांग्रेस से राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा, जिनका कहना है कि Aam Aadmi Party का उत्तराखंड के अंदर कोई स्कोप नहीं है, वो RSS और बीजेपी की बी टीम के तरीके व्यवहार कर रही है। इसके साथ ही कुंभ की तैयारियों पर कहा कि उन्हें नहीं लगता कि सरकार कुंभ को लेकर गंभीर है। कृष्ण वीरपाल के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।